अस्तामलेकम स्टुडेंट्स, वेलकम तू साइंस बेस स्कूल ऑनलाइन स्टुडीज, कैसे हैं आप सब, hope you are all fine, स्टुडेट्स आज हम new countdown math class 2 के page number 8 to 14 की completion करेंगे, तो आएए अपना work शुरू करते हैं, page number 8, hundreds, tens and ones, इससे पहले हमने, ones और tens की counting की थी, कि जब हम count करते हुए, 9 तक लिखते हैं, तो वो single figure होती है, यानि एक ही block में लिखा जाता है, और जब 10 लिखना होता है, तो उसके लिए हमें double figure जो है, वो लिखनी होती है, यानि 1 और 0, तो अब हमने tens के बाद 100 की figure भी जो है, वो लिखनी है, यानि जब हम counting करते करते, 100 तक पहुँचते हैं, तो उसके लिए हमें 3 blocks जो है, वो use करने होते हैं, यानि 1 के साथ 2 0 भी लिखने होते हैं, तो वो 100 की figure कहलाती है, question number 1 है, count and write, then draw beads on the abacus, कि आपने count भी करना है, लिखना है, और फिर abacus पर beads भी draw करने हैं, ये students आपको नजर आ रहा है, कि 10 10s जो हैं, वो मिलकर क्या बना देते हैं, one hundred, यानि 10 10s, one hundred बना देते हैं, जिस तरह से two 10s, twenty होते हैं, three 10s, thirty होते हैं, तो जिप 10 10s होते हैं, तो क्या होता है? 100, one hundred, और उसका ये जो block है, ये इस तरह का होता है, तो आपने इसको hundred count करना है, यानि यहाँ पर जो block है, वो hundred है, एपार्ट देखिए, उन्होंने आपके लिए complete किया है कि किस तरह से इसकी filling करनी है अब ये one block hundred वाला है हमारे पास, one block tens वाला है और यहाँ पर ones के लिए कितने block है, one, two, three कि counting हमने कर लेनी है, फिर उसी तरह से हमने इन्हें related number के नीचे लिखना है ये hundreds लिखा हुआ है, तो हमारे पास कितने hundreds है, one, ये tens है, और हमारे पास कितने tens है, one और हमारे पास ones कितने है, one, two, three, तो ones के नीचे हमने लिखा three तो ये total हो जाएगा, one hundred and thirteen, तो इसको total को हमने लिखना है अब यहाँ पर जो abacus है, उसमें beads fill करने है, hundred में कितने beads होंगे, one, tens में भी one और जो ones का rod है, उसमें कितने beads होंगे, three, यानि one, two, three, तो इस तरह से हमने ये numbers लिखने भी हैं और फिर abacus पर beads भी ड्रॉ करने है, तो B part आये, complete करते हैं, इसमें हमारे पास hundred के कितने block है, one, hundred के नीचे क्या लिखा जाएगा, one, tens के कितने block है, one, two, three, three है हमारे पास, तो tens के नीचे कितना लिखा जाएगा, three, अब ones के देखते हैं, one, two, three, four, five, six, seven, तो seven ones है हमारे पास, तो ones के, जी हम क्या लिखेंगे, seven, यानी, one, three, seven, और इने जब हम मिला के लिखेंगे, तो क्या होगा, one, hundred, thirty, seven, अब हमने abacus पर beads ड्रॉ करने हैं, सबसे पहले hundreds का, hundreds कितने, one, तो hundreds वाले, जो rod है, उसमें one bead होगा, tens three है, tens वाले rod में three beads हम ड्रॉ करें और ones वाले rod में seven beads, जो हैं, वो ड्रॉ किये जाएंगे, one, two, three, four, five, six, seven, आपने बहुत neat and clean, जो हैं, वो beads ड्रॉ करने हैं, यनि छोटे बड़े ना हो, बहुत खुबसूरत से, मुनासिब size के, इनका size भी जो है, वो एक सा हो, तो आपने खुबसूरती से अपनी बुक में यह filling करनी है, C part देखिए, इसमें hundred के blocks कितने हैं, हमारे पास, two, hundredths के नीचे क्या लिखेंगे, two, यनि one और two, अब tens के कितने block है, one, tens के नीचे के आएगा, one, और ones के, one, two, यनि हमारे पास ones two है, तो ones के नीचे क्या आएगा, two, यनि two, one, two, इसको मिला के लिखेंगे, तो इ two hundred twelve, इसी तरह से इसकी completion करेंगे, यहां पर rods में beat draw करेंगे, hundred वाले rod में कितने beats आएगे, two, बिल्कुल ठीक, one, two, beats draw करेंगे, tens में one, यह one beat draw किया, और once में again two, यह once वाले rod में two beats हमने draw करने है, यनि block में हमने two hundred twelve लिख लेना है, और फिर हमने beats draw कर लेने है, D part देखिए, हमारे पास hundred के blocks कितने है, one, two, two hundred है हमारे पास, tens के, one, two, three, four, four blocks है, four लिखेंगे यहां पर हम, और once कितने है, one, यनि two, four, one, तो यह कितना हो जाएगा मिलके, उसको लिख लेंगे, two hundred forty one, फिर हम beats draw करेंगे, hundred में कितने beats होंगे, two, two, tens में four, और ones में one, इस तरह से खुबसूरत से beats आपने draw कर लेने है, इस पाट देखिए, इसमें hundred के कितने block है, one, two, three, तो three लिखेंगे हम, अब देखिए, tens के one, one लिखेंगे यहां पर, अब ones काउंट कर लेते हैं, one, two, three, four, five, six, seven, eight, eight ones है हमारे पास, यह three, one, eight, तो मिला के कितना हो जाएगा, three hundred, eighteen, अब इकस पर हमने beats द्रॉ करने है, hundred में कितने beats होंगे, three, tens में one, और ones में eight, यह neat and clean beats आपने ड्रॉ करने है, इन blocks में आपने total number लिख लेना है, कि हमारे पास total कितने blocks हैं, और फिर beats ड्रॉ करने है, अब इकस पर, इस तरह से आपने अपना यह page जो है, यह complete कर लेना है, page number nine, hundreds, tens and ones, question number two है, count and write, जी हमने count करना है, और वो numbers लिखने है, पहले हमने hundreds, tens and ones count किये थे, और abacus पर beats भी ड्रॉ किये थे, page number eight पर, अब हमने सिर्फ इने count करके, इनके numbers लिखने है, यह part जो है, उसने हमारे लिए complete किया है, book पर, example के लिए, तो आएए देखते हैं, किस तरह से हमने इने count करना है और लिखना है, जी, let's count the hundreds first, how many hundreds we have, one, two, three, four, four hundreds हैं, देखिए, उसने four लिखा है hundreds के नीचे, how many tens, one, two, three, three tens हैं, तो tens के नीचे हम three लिखेंगे, and how many ones, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, nine ones हैं हमारे पास, जी, तो हमने इने two time गिल लेना है, ताकि कोई mistake ना हो, nine ones लिखेगे, वे total number हमने इस block में लिखना है, जिस तरह से उसने लिखा हुआ है, four hundred thirty nine, तो आईए, हम अपनी completion स्टार्ट करते हैं, भी बाट देखिए, how many hundreds, count कीजिए, one, two, three, four, five, six, six hundreds है हमारे पास, तो hundreds के नीचे हम क्या लिखेंगे, six, let's count tens, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, nine tens है हमारे पास, तो tens के नीचे nine लिखेंगे, let's see how many ones we have, one, two, three, three ones है हमारे पास, so ones के नीचे हम क्या लिखेंगे, three, तो टोटल फिगर को इस block में लिखना है, यानि six hundred ninety three, यह total हमारे पास number हुआ, block में लिखिए, filling कीजिए इसकी, c पाट देखिए, how many hundreds we have, one, two, three, four, five, five hundreds है हमारे पास, तो यहाँ पर five लिखेंगे, and how many tens, one, two, three, four, five, five tens है हमारे पास, and how many ones, one, two, three, four, five, five, g, five ही ones है, तो टोटल फिगर हमारे पास क्या हो जाएगी, five hundred fifty five, g, दीपार देखिए, let's count how many hundreds we have, one, two, three, four, five, six, seven, eight, eight hundreds है हमारे पास, hundreds के नीचे हम क्या लिखेंगे, eight, let's count the tens, one, two, three, three tens है हमारे पास, and how many ones, let's count, one, two, three, three, three ones है हमारे पास, तो ये टोटल फिगर जो है वो लिखे जाएगी, eight hundred and thirty-three, ये पार देखिए, how many hundreds, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, nine hundreds है हमारे पास, hundreds के नीचे हम nine लिखेंगे, how many tens, only one, one, tens के नीचे क्या लिखेंगे, one, let's count the ones, one, two, three, four, five, six, six ones है हमारे पास, ones के नीचे क्या लिखा जाएगा, six, ये टोटल फिगर हम इस ब्लॉक में लिखेंगे, nine hundred and sixteen, f पार देखिए, count the hundreds, one, two, three, four, five, six, seven, seven hundreds है, हम hundreds के नीचे क्या लिखेंगे, seven, tens देखती है, one, two, three, four, five, six, six tens है, तो tens के नीचे क्या लिखा जाएगा, six, and how many ones, let's count, one, two, three, four, five, six, seven, seven, seven ones है, तो ये टोटल फिगर हमने इस ब्लॉक में लिखनी है, seven hundred and sixty-seven. पेस्ट नमबर ten, question number three, write in hundreds, tens and ones, then draw beads on the abacus. Students हमारे पास, उन्होंने figures दी हैं, उनको हमने hundreds में, tens में और ones में डिवाइड करके लिखना है, और फिर abacus में hundred, tens और ones में, इनके rods में beads भी ड्रॉ करने हैं, जी. हमने अपने पिछले pages में पढ़ाया कि, first figure ones की होती है, second figure tens की, और third figure जो है वो hundred की होती है, तो आईए देखते हैं कि इसको हमने किस तरह से solve करना है, यह पार देखिए, one hundred, thirteen, block में है, इसको किस तरह से लिखना है हमने, one hundred, one tens, three ones, इनको अलग अलग हमने, hundred, tens और ones में लिखना है, और उसके बाद इस abacus में हमने beads ड्रॉ करने है, hundred में कितने beads होंगे, one, बिल्कुल ठीक, हमार पास one hundred है, तो one bead होगा, one tens है तो, tens वाली rod में भी one bead होगा, और ones कितने हैं हमार पास, three, three, तो ones वाले rod में, three beads हम ड्रॉ करेंगे, equal size के मनासिब से beads आपने ड्रॉ करने हैं, neat and clean, B part देखिए, यह हमारे पास, eight, four, one, यहनि, hundred की figure कितनी है, eight, tens की four, और ones की one, यहनि यह है, eight hundred, forty-one, तो इनको हमने अलग अलग लिखना है, that how many hundreds, कितने hundreds है हमारे पास, जी, eight hundreds है, तो उसे हमने पहले लिख लेना है, eight hundreds, then how many tens, four, four tens लिखेंगे हम यहाँ पर, उसके बाद ones कितने है, one, तो one, one, उसके बाद हमने, इनके rod में, ड्रॉ करने है, beads, hundred में है, eight, eight beads हमने, count करके यहाँ पर, draw कर लेने है, फिर tens draw करने है, tens में कितने beads होंगे, four, four beads हमने draw कर लेने है, और one में single bead, यहनी one है, बिल्कुल ठीक, इस तरह से हमने, इस दी ही figure को, hundred, tens और ones में लिखना है, और उसके बाद हमने, hundred के, tens के, और ones के rod में, beads भी draw करने है, सी पार्ट देखिए, five, nine, three, five hundred, ninety-three, अब देखिए, इस में hundred कितने है, five, यहाँ पर हम लिखेंगे, five hundreds, five hundreds लिखेंगे, उसके बाद, tens कितने है, nine, उसके बाद हम nine tens लिखेंगे, उसके बाद, three ones हैं हमारे पास, three ones लिखेंगे, जह हंडर्ट, tens लिखने तक, आपने यहाँ पर कॉमाज भी लगाने हैं, ताकि यह, जो हम लिख रहे हैं, यह एक ही figure ना लगे, यह अलग लग इनको करने के लिए, कॉमाज भी आपने लगाने हैं, यहनि हंडर्ट के बाद कॉमा लगाएंगे, tens के बाद कॉमा लगाएंगे, ones के बाद, चुँकि नेक्स figure कोई नहीं है, तो कॉमा नहीं लगेगा, so five hundreds, nine tens, three ones, अब इनको हमने, abicus पर ड्रॉ कर लेना है, hundreds में कितने बीर्ज हैं, five, tens मे, nine, और ones में, three beards हम ड्रॉ करेंगे, आपने इस तरह से abicus भी complete करना है, और इस figure को, जो five hundred ninety three है, इसे hundreds, tens और ones में लिखना भी है, इसी तरह से बिटा, आपने यह अपने बाकी parts जो है, वो page के हो है, complete कर लेना है अपना, page number 11, question number 4, what number does each abicus show, right in the box, वो कह रहा है कि abicus में हमने beards draw की हमें है, वो count करके देखिए, और total number नीचे लिखिए, कि यह कितने number को show कर रहा है, तो सबसे पहले हम, अपनी third वाली figure देखेंगे, जो कि hundred की होती है, इस rod में कितने beards हैं, count कर लेते हैं, one, two, three, four, five, five, five beards हैं अंडर में, तो हमने इस block में five लिख देना है, जैसा कि आपकी बुक में यह complete किया हुआ है, एक example के लिए, उसके बाद, 10s का rod देखते हैं, one, two, यह देखिए, उसने two लिखा हुआ आपकी बुक में, ones का rod, count करते हैं, one, two, three, four, five, six, seven, तो इसी तरह से हमने भी यह completion करनी है, तो आईए start करते हैं, बी पार्ट देखिए, 100 वाले राउंड में, beats count करते हैं, one, two, three, four, five, six, seven, eight, eight beats हैं, इसको दुबारा count कर लेते हैं, ताकि mistake ना हो, one, two, three, four, five, six, seven, eight, तो यहां पर हम 100 के rod के नीचे कितने beats हमने count के eight, तो eight लिखेंगे, अब 10 का rod देखते हैं, one, two, three, four, five, जी five beats है इसमें, तो हमने इसके नीचे five लिख लिख लिया, अब 1 का rod में कितने beats हैं, one, two, three, four, four beats हैं, तो हम वहां पर four लिख लेंगे, तो यह हमारी total figure कितनी बन गई, eight hundred, fifty-four, eight hundred, fifty-four, इस तरह से abicus के rods में beats count करके हमने अपनी figure complete करनी है, c part देखिए, hundred लिखेंगे, rod में कितने beats हैं, one, two, जी two hundred है, तो हमने two लिख लिख लिया, tens लिखेंगे rod में count करते हैं, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, तो nine tens हैं, तो nine लिख लिख लिए हमने, इसके बाद बनस के rod में, one, two, three, four, five, six, seven, seven beats हैं, तो यहां पर हमने seven लिख लिख लिए, तो हमने टोटल figure कितना हो गया, two hundred ninety seven, इस तरह से हमने अपना ये block भी जो है, वो fill कर लिया अपना box तो आपने इस तरह से अपने सारे जो abacus हैं उनमें beads count करके अपने boxes जो हैं वो complete कर लेने हैं और two time counting करनी है ताके हमारे से mistake नहोगा पेश नमबर 11, question नमबर 5, draw beads on the abacus to show these numbers जी students, last page पे हमने beads count करके numbers लिखे थे, इस बार हमारे पास numbers है वो numbers count करके हमने 100, 10s और 1s में तो abacus में beads fill करने हैं तो और ये देखते हैं ए पार इसमें लिखा हुआ है 123, जी और abacus हमारे पास सामने है आपकी book में 100 कितने है, 1, तो 100 वाले rod में कितने beads होंगे, 1, 1 bead draw करेंगे हम, 10s की second figure है, देखिए कितनी है, 2, तो 10 वाले rod में कितने beads होंगे, 2, 1, 2, ये हमने draw कर ये हमने है, number 3, 1s की figure है, यनि इदर से ये first 1 है, यहाँ पर beads कितने है, 3, 1s वाले rod में 3 beads draw होंगे, 1, 2, 3, तो इस तरह से हमारी figure complete हो जाएगी, 100, 2, 10s, और 3 ones है, और ये figure है, 123 की, बी पार देखिए, 384, तो 100 की जो figure है, उसमें कितने beads होंगे, 3, 300 है, तो यहाँ पर हम इस rod में 3 beads draw करेंगे, 1, 2, 3, second figure देखिए, 10s की, how many 10s, 8, तो 10s के rod में कितने beads होंगे, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, तो 8 beads हम draw करेंगे, अब 1s में, first figure 1s की है, तो देखिए, 1s कितने है, 4, 1s में 4 beads draw करेंगे, 1, 2, 3, 4, तो इस तरह से 300 और हमारे पास 8 10s और 4 1s है, यहीं यह total number हमारे पास हो गया, 384 का, C part देखिए, 611, तो 100s कितने हैं हमारे पास, 6, 100 वाले rod में 6 beads draw होंगे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, और 10s कितने हैं, जी बिलकुल 1 है, 10s वाले rod में 1 beads draw होगा, और 1s कितने हैं, 1s भी 1 है, तो 1s वाले rod में भी 1 bead draw होगा, यानि 100, 600 है, 110 और 11, यह total हमारे पास है, 611, इस तरह से बिटा, आपने अपना D, E और F part जो है, वो अपनी बुक पे complete करना है, केरफुली काउंटिंग करनी है, नीट और क्लीन beads draw करने है, पेश नमबर 13, इस बिक नमबर्स है फोर्गॉटन दियर नेम्स, हैल्प देम, बाइटिंग दियर नेम्स, इन दा बॉक्स, प्रोवाइड़ जी, तो यह जो टोटाइस हैं, इन पर आपको नमबर लिखे वे यहां पर दीवी फिगर से हम उनके नमबर नेम उनको पताएंगे, help करेंगे, जी, इदर लिखा हुए, what is my name, तो यह पूछ रहे हैं, मेरा नेम क्या है, तो हमने नमबर्स नेम लिखने हैं, यह जो है अपने नमबर्स लिखने हैं, जी, फिस्ट वन में लिखा हुए, three, four, two, तो हमारे पास यह क्या है, hundred कितने है, three, tens कितने है, four, और ones, two, तो इसको हम किस तरह से पढ़ेंगे, three hundred forty two, तो हमने नमबर्स नेम में लिखना है, यह first one जो है, वो आपके लिए complete किया गया है, आपकी बुक में, with spelling हमने इसको लिखने है, three hundred and forty two, तो हमने इसको लिखने है नमबर्स नेम में, कि इसको लिखा जाए, बी पार्ट देखिए, five, six, seven, जी, तो hundred कितने है, five, tens कितने है, six, और साथ में है, seven, तो यह होगे, sixty seven, यहनी five hundred and sixty seven, इनको सामने दिये हुए, box में हम लिखेंगे, five hundred and sixty seven, five hundred and sixty seven, with spellings neat and clean, correct spelling के साथ आपने फिलिंग करनी है, see part देखिए, hundred कितने है, one, tens कितने है, nine, और ones, one, यहनी, nine hundred means ninety, तो ही है, ninety one, यहनी one hundred ninety one, हमारे पास figure है, तो यहाँ पर हम उसको लिखेंगे, one hundred and ninety one, one hundred and ninety one, तो इस टोटाइस का नेम है, one hundred and ninety one, तो इन सारे numbers के हमने इसी तरह से नेम्स लिखने है, इन दिएवे ब्लॉक्स में, इनको neat and clean complete कीजिए, और फिर, चेक कीजिए, कि हमने correct numbers name जो है, वो लिखे हैं, write the numbers name, अब हमने numbers name लिखने है, हमारे पास कुछ numbers दिये हुए है, वो number पढ़ने है, और उनके names हमने लिखने है, यानि numbers name, यह with spelling हमने उनको लिखना है, फस्ट बन जो है आपके लिए complete किया गया है आपकी बुक पर, तो आएए इस example को देख लेते हैं, यह 600 and 40, बिल्कुल ठीक, 640, यह सामने लिखावा भी नजर आ रहा है हमें, 640, जी इस तरह से हमने अपने बाकी जो numbers name है, वो लिखने हैं, बीपार देखिए, 223, बिल्कुल ठीक, 23 लिखावा है, यह 223, यहाँ पर हम लिखेंगे, 223, जी, correct spellings के साथ, 100 के spelling भी correct रहें, 2 के भी और 23 के भी, आपने इनको चेक कर लेना है, neat and clean, बहुत खुला बड़ा नहीं लिखना, बहुत चोटा नहीं लिखना, neat and clean, 223, c पार देखिए, 400, यह क्या figure है बिटा, जी, 97, 497, बिल्कुल ठीक, यहाँ पर हमने इसका नंबर नेम लिख लेना है, 497, with correct spelling, हमने चेक कर लेना है उसको, 497, डी पार देखिए, जी, 500 है and, जी, यह क्या figure पढ़ी जाएगी, जी, यहाँ पर कोई टन्स नहीं है, 8 है, तो यह हम पढ़ेंगे, 508, बिल्कुल ठीक, 508, इसी तरह से हम इसका नंबर नेम लिख लेंगे, 508, E पार देखिए, 333, जी, बिल्कुल ठीक, 333, जो हमने इसको लिख लेना है, 333, जी, F और G पार जो है, वो आप खुद कम्प्लीट कीजिए इसी तरह से, अपने बुक पेज पे, और इसको री चेक भी कीजिए, कि हमने अपना पेज जो है, वो ठीक ठीक कम्प्लीट किया ह पेज नमबर 14, कुस्चिय नमबर 8, जी, पेज नमबर 13 पे हमने क्या लिखा था, नमबर लिखे थे, अब हमारे पास नमबर लिखे वे हैं, हमने सामने वाले बॉक्स में, उनका नमबर लिखना है, यहनी उनकी फिगर लिखनी है, यह पार देखिए, 924, 100 कितने हैं, 9 और तो इस बॉक्स में हम इसको कैसे लिखेंगे, 924, तो ये लिखा जाएगा 924, जी थर्ड विगर 100 की है, वो है 9, और 10 है 20 हमार पास, उसके साथ प्लस 1 है 4, तो ये टोटल कितना हो गया, 924, पी पार देखिए, 172, कैसे लिखेंगे हम बॉक्स में, 172, इस तरह से हम 172 जो है वो अपने बॉक्स में लिख लेंगे, C पार देखिए, 430, 430, तो अपने बॉक्स में 100 कितने लिखेंगे, 4, इसके साथ क्या लिखेंगे, 30, तो ये हो जाएगा 430, इसी तरह से बेटा, आपने अपना ये पूरा पेज ये ये पूरा पेज ये कम्प्ल जया हमचिन हैं उनों जो फड्मः क्या झीत hesit कर wh जाएगा साथ ये ये ड्हेगें झीत हैं